वेलकम बैदी इस्टूरेंट स्वागता है आपका यह लेक्षर सीरीज आज जो हम टोपिक ले रहे हैं पाइनेशल मैनेजमेंट के अंदर रेशो अनलेसिस और हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ओफ रेशो क्लासिफिकेशन ओफ रेशो के अंदर हम टाइप ओफ रेशो मैं ओफ रेशो के क्लासिफिकेशन हम इस लेक्टर में बढएंगे बढ़ेंगे दो इस आने वाले लेक्टर के अंदर बढ़ेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो रेशो होता है रेशो अनालिस होता है और हम बात को आगे बढ़ाएंगी आई देखिए यदि कोई आपसे पूछे की रेशो होता गाएं तो रेशो हमेशा ध्यान रखिएगा वह तू वैरेबल में ग्लेशन्षिप बताता है तू वैरेबल ठीक है न मैं मैं आपको ले चलता हूं अपना फिर्स्ट है लिक्वीडिटी रेशो गेंदर जब आपको लिक्वीडिटी पोजिशन रेशो के अंदर ले चलूंगा तो मैं आपको वहां बताऊंगा कि यहां पे ग्रूप और रेशो है खाली एक रेशो को एलपुड़ेट नहीं होगा यह सबसे पहले मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं कि अपना आता है most popular ratios को बोलते हैं current ratio क्या बोलते हैं current ratio फिर आता है अपना second जो आता है liquidity ratio के अंदर उसको हम बोलते हैं quick ratio क्या बोलते हैं quick ratio यदि हम देखें current ratio और quick ratio के अंदर इनके formula भी हम देखें यहां पर भी तूव वर्यबल होंगे मतेशे हम देखें यहां current assets upon current life is variable है जब quick assets क्यों के cache में रहेंगे तो यहां पर quick assets upon current Life is variable है तो आप देखें कि हमने यहां पे यह जो ratio पड़े current ratio हमने पड़ा quick ratio हमने पढ़ा इनके हमने formula यहां पे अब हम इन formula का implementation पड़ेंगे सबसे नहीं समझेंगे कि यह जो current i ratio के अंदर current assets है यह क्या है पिर Current Assets के बाद हम देखेंगे कि यह जो current assets का project होता है इसकों क्या बोलते है current liability क्या है और इसके बाद हम देखेंगे थर्ड जो अपना आएगा जिसको हम बोलते हैं क्या बोलो विक असेट्स क्या है इन्हें हम समझेगे तो मैं आपको शोट में इची समझाना चाहरा हूं शोट इंच्वीट आप संधिएगा ची सबसे पहले यह करेंट वर्ड होता है शोट रम क्या होता है उसेट्स प्रूटि अपर अपका देखो लाइबड़ी वड़ा रहे हैं लायबीर नियुक्त वंदभ होता है तो मैंने आपको तीन चीचे बताएं करेंट असेट्स लिए त्हारा तीन वर्ड के मैंने आपको आंसर बताएं अब यदि कोई आप से पूछे कि यह क्या है तो आप इसको क्या बताओगे वह इस वह रिसीवेबल जो शोटरम के लिए हैं यहां पर यूं लिखूं कि करन्ट मिन्स शोटरम और एसेट्स में यहां पर लिख दूँ receivable तो आप समझ जाएंगे कि current assets जो हैं हमारी short term receivable होती है यह सुरना और यदि मैं आपको example लिखवा हूँ कि बच्चों आप देखो कि जो हमारा cash at bank होता है cash at bank हम बोलते हैं कि bank में पैसा है जिसको हम bank balance भी बोलते हैं cash in hand हम बोलते हैं cash in hand भूते हैं जिसको हम cash balance भूते हैं यह हमारे assets हैं के नहीं है current assets यदि हम current assets का opposite track payment जाएं cash at bank का तो उसका opposite होता है short term जो हम loan लेते हैं bank से जह हम current account के अंदर लेते हैं तो उसके बोलते हैं कि बैंक को ऊड़ रहा क्या बोलते हैं ऐसे ही मैं आपको बताऊंगा कि जैसे आपका डाइटर कि उसका ठ्रब्र अपॉजिट हरा कि पोलं हुगा कैसे ही वहां हर्ण short term assets short term receivable account short term liabilities short term payable तो current ratio कहलाता है आपको समझ आएगा ऐसे जब हम quick assets की बात करेंगे तो ज्यादा अंतर नहीं आएगा आप समझेगा जब मैं आपको quick assets के बारे में बताऊँगा तो वहां मैं आपको क्या बताऊँगा कि बच्चों जो quick assets होती है इसको कैसे calculate कर दें quick assets को जो हमारी current assets आती है उसमें से हम store or जो आपका prepared या फिर advance expenses है उसको हम क्या कर देते हैं बोलो less कर देते हैं तो वो क्या कहलाता है आपका बोलो quick assets कहलाता है तो यहाँ पर मैंने आपको current assets भी बताया current life भी बताया quick assets भी बताया जिससे हमारे यह दोनों ratio हो जाएंगे yes or no बोलो यह दोनों ratio हो जाएंगे ओके बटा अब हम questions में चलते है numerical questions को हम देंगे आज जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज हम जो है अपनी liquidity ratio short term financial position ratio जिसके अंदर हम current और quick ratio के questions को समझें आई देखें तो यह question हमारे पास इसमें हमें दिया है calculate current ratio और इसमें मैं add कर देता हूं कि quick ratio भी आपको calculate करना है अब हम देखें कि हमारी जो current assets हैं वो कितनी हैं और हमारी current liabilities जो हैं वो कितनी हैं फिर हम current ratio निकाल लेंगे बोलो बच्चों yes or no निकाल लेंगे न ठीक है तो यहां पर मैं लिखने जा रहा हूं सबसे पहले मैं आपको समझाने जा रहा हूं कि बच्चों जो अपनी current assets की दिए हम बात करें तो current assets portion के अंदर कौन सी है फिर मैं आपको देखें जैसे हम देखें inventory बताओ current assets है फिर नहीं है बताओ inventory का amount है current assets है फिर नहीं है inventory बोल लो आप स्टोक बोल लो current assets है फिर नहीं है कितना amount है 50,000 ठीक है फिर उसके बदम देखें trade receivable जो है जो trade receivable है आपका बताओ trade receivable का मतलब है debtors and BR trade receivable का मतलब क्या हुआ आपका debtors and BR मैं ब्रैक्ट में debtors लिग देता हूं और BR लिग देता हूं तो combinedly हम उनको trade receivable कहते हैं यह आपका कितना दिया है 50,000 फिर दिया है advanced tax advance tax आपका prepared की दरीके से प्रीपेड बोल दें आप advance बोल दें बात एक है तो प्रीपेड जो है प्रीपेड टेक्स एडवांस टेक्स है 4000 है फिर हम cash and cash equivalents की बात करेंगे cash and cash equivalents cash and cash equivalents में जो आपके cash इन सब चीजों को include करते हैं यह है आपका 30,000 यदि इनका टोटल करें हम 1,34,000 आपका current assets है yes or no हम देखें कि current assets हमने calculate कर लिया है current ratio हमें निकालना है तो हमें दूसरा क्या calculate करना है बोलो current liability तो current liabilities को अब हम calculate करेंगे तो हम देखें तो question में दो current liabilities है तो trade payable है और एक short term बोरोई है trade payable वही आपका creditor तो मैं यहाँ पर current liabilities को नीचे लिख देता हूं मैं यहाँ पर current liability लिख देता हूं current liabilities के अंदर हम include इसको कर रहे हैं बोलो एक तो आपका trade payable है trade payable जैसे trade receivable में हम debtors को include कर दे थे trade payable में creditor और जो आपके bills payable है उनका amount आएगा यह है 1 lakh फिर आपको दे रखा है short term borrowing तो short term borrowing आप बोल दें borrowing बोल दें या loan बोल दें payable होता है यह भी 4000 है तो टोटल जो है आपका current liabilities 1 lakh 4000 आएगा नहीं आएगा अब आप मुझे बताओ कि हमारे पास current assets आ गया हमारे पास current liabilities आ गया तो current assets upon current liabilities करके हम current ratio निकाल नहीं बोलो यदि हम current ratio निकालना चाहें तो आप निकाल सकते हैं बोलो current assets upon current liabilities यदि हम देखें तो current assets हैं कितनी हमारे पास देखो यदि हम यहां पर इस question के अंदर देखें तो current assets 1 lakh 34,000 है न और current liabilities कितनी है 1 lakh 4000 यदि हम इसमें divide करें तो I think यह आएगा 1.29 अब यहां पर सबसे important चीज़ समयने की है जब भी current ratio short term ratio आते तो is to one हमें अपनी तरफ से लिखना होता है is to one एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूं कि जो actual ratio है जो यहां पर actual ratio आया है वो 1.29 आया है और जो हमारा ideal ratio है जो हमारा ideal ratio है वो कितना है इसका two is to one है तो हमेशा ध्यान रखिएगा यदि यह ideal ratio से less है तो यह आपका more risky है liquidity के लिए और यदि आपका over high आता है ज्यादा आता है तू से ज्यादा आता है तो आपका यह बैटर है liquidity के लिए बैटर है liquidity के लिए अब आप बताओ आपको current ratio समझ में आया बदाओ बच्चों current ratio समझ में आया अब यदि हम इसी questions के अंदर यदि हम दूसरा ratio निकालना चाहें जिसका title क्या था आपका क्विक रेश्यों निकाल सकते हैं बोलो बच्चों निकाल सकते हैं क्विक रेश्यों दूसरों से क्विक रेश्यों पुछ है न तो अब क्विक रेश्यों निकालते हैं तो क्विक रेश्यों जब आप निकालते हो तो क्विक रेश्यों का फॉर्मला क्या था आप याद करो बोलो बैच्छों और जब आपको यहांद हो जो कर्ण असेट्स का अमाउं्ट था उसे दो चीज़ें लेस होती थी एक डूंट्री और एका प्रीप्रेड इक्सपेंसेज तो यहां पर इन्वेंटरी भी और जो आपका प्रीपेड एक्सपेंसेज थे वहाँ पर advance tax है के नहीं है बताओ तो जब आप current assets का amount लिखेंगे जो 1,34,000 था और उसमें से इनको less करेंगे तो inventory भी less हो जाएगा आपका 50,000 आप देखो inventory 50,000 है और जो आपका advance tax है वो भी less हो जाएगा 4,000 तो जो total आपका less होने के बाद आएगा जो quick assets आएगा वो 80,000 आएगा नहीं आएगा बताओ आएगा 80,000 अब यह जो आपका quick assets है 80,000 आया है अब हम इस quick assets को यहाँ पर quick ratio में रख सकते हैं हम रखेंगे quick ratio जब हम calculate करेंगे बच्चों तो कैसे करेंगे अपनी जो quick assets आई है उसमें हम divide कर देंगे किसका current liabilities का क्यों एक assets हमनी आई है 80,000 और current liabilities जो हमने पहरे निकाला था आप देखें 1,04,000 हमने निकाला था यदि आप 80,000 में divide करेंगे कितने का बोलो 1,04,000 का तो I think यह 0.77 आएगा हम इस टू 1 अपनी तरफ से लगाते हैं यह हमेशा ध्यान रखिएगा जब 0.77 आएगा तो यह actual ratio आया है आपका 0.77 जब हम ideal ratio की बात करते हैं तो इसके भी आइडल का मतलब होता है पीटा आदर्श आदर्श आइडल रिश्यो के लिए हम बात करें तो इसका 1 इस टू 1 है तो यहां पर वही condition less है या फिर more है तो आप बताओ यहां पर less आ रहे हैं 0.77 आ रहे है तो इसका मतलब बताओ क्या है जब ideal ratio से less आता है actual ratio तो आपका कह बोलो more risky है more risky है इसके अलावा हम यह भी लिख सकते हैं more risky है इसके अलावा हम यह भी लिख सकते हैं कि less liquid है बोलो less liquid हुआ नहीं हुआ बताओ तो हमने यहां पर जो financial position में short term था उनको हमने किया इस question की help से current ratio को भी समझा हमने quick ratio को भी समझा अब जब next lecture करेंगे तो उसके अंदर हम किसको समझेंगे बच्चों बताओ अपना जो solvency ratio है long term financial position ratio है उसको समझेंगे तो मिलते हैं next lecture में thanks